स्पॉन्जी रसगुल्ले बनाकर दिखाऊँगी, वो बिल्कुल ऐसे बनेंगे। आप इन्हें देख सकते हैं, ये कितने बड़े और कितने स्पॉन्जी लग रहे हैं। ये एकदम सॉफ्ट हैं और इनके अंदर प्रॉपर जाली भी बनी है। मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं, ये एकदम बाज़ार जैसे बने हैं। तो आपको इस recipe को बनाने के लिए बिल्कुल एकदम Tips and Tricks जो मैं बताऊंगी वही फॉलो करेंगे तो आपके बिल्कुल ऐसे ही रसगुल्ले बनकर तैयार होंगे। तो आप इस वीडियो में बिल्कुल टाइमिंग्स का ध्यान रखिएगा और बिल्कुल एंड तक इस वीडियो को फॉलो कीजिएगा। मैं भी चाहती हूँ कि आपके रसगुल्ले एकदम बिल्कुल ऐसे ही बने और आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपके रसगुल्ले कैसे बने हैं।
Welcome to my channel. अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर लें सो that मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए।
देख लेते हैं स्पॉन्जी रस, वाइट रसगुल्ले बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। recipe में आपको मैं पूरे Tips and Tricks बनाऊंगी जिस बताऊंगी जिससे कि आपके रसगुल्ले एकदम स्पॉन्जी और सॉफ्ट बनेंगे बिल्कुल बाज़ार जैसे। तो सबसे पहले टिप तो यही है कि आप कोशिश कीजिए हम इसमें काउ मिल्क यूज़ करें, क्योंकि काउ मिल्क में हमारा फ़ैट इतना नहीं होता है, हमें मलाई नहीं चाहिए। अगर आपके दूध में फ़ैट होंगे तो आपके जो रसगुल्ले हैं वो स्पॉन्जी नहीं बनेंगे। और अगर इनकेस आपको काउ मिल्क नहीं मिलता है तो आप कोशिश कीजिए कि आप टोन मिल्क ही यूज़ करें। तो हमें दूध का छेना बनाना है, बट उसे हमें कैसे कर फाड़ना है वो हम पहले देख लेंगे। तो एक तो ये है कि आप इसमें, मैं आज जो है वो cooking vinegar, white vinegar use करूँगी। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप लेमन जूस भी यूज़ कर सकते हैं, बट आप ये ध्यान रखिएगा अगर आप लेमन जूस यूज़ कर रहे हैं तो उसे छान कर यूज़ कीजिएगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि जो उसके रेशे हैं वो आपके जब आप छेना छानेंगे तो उसमें रह जाएंगे, जिससे कि आपके रसगुल्ले सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो हम अपने दूध को फाड़ने के लिए मटेरियल तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने आधा कटोरी पानी लिया है, तो और इसमें आपको दो बड़े चम्मच यानी कि दो टेबलस्पून आपको इसमें विनेगर मिक्स करना है, सिरका। तो आपको ये ध्यान आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इसमें पानी ज़रूर ऐड करना है, डायरेक्ट आपको सिरका ऐड नहीं करना है। तो चलिए दूध को हम पैन में निकाल लेते हैं। तो इसकी दूसरी टिप ये है कि आपको ये दूध जो है वो प्री बॉइल्ड नहीं लेना। इससे मेरा मतलब है कि जो हम दूध यूज़ करेंगे वो डायरेक्ट हम पैकेट से यूज़ करेंगे, कच्चा दूध हम इसे अभी बॉईल करेंगे, क्योंकि जो हमारा पहले वाला दूध रखा हुआ होता है उसमें मलाई आ जाती है और जैसा मैंने आपको बताया हमें इसमें मलाई नहीं चाहिए, अदरवाइज़ हमारे रसगुल्ले स्पॉन्जी नहीं बनेंगे।
तो अब हमने दूध को बॉयल होने के लिए गैस पे रख दिया है। दूध को बॉयल करते हुए हमें यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि हम इसको कंटिन्यूसली इस चम्मच से चलाएँगे। तो आप ध्यान रखिएगा, अगर आपने विनेगर या नींबू यूज़ करते हुए जो स्पून लिया है उसे आप मत लीजिएगा, क्योंकि ये फिर आपका दूध अभी फटना शुरू हो जाएगा। तो अभी हमें दूध को बॉयल करना है, इसे गाढ़ा नहीं करना है और हमें चम्मच हिलाते हिलाते करना है। जैसा कि मैंने बताया था, हमें इस पर मलाई बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आप देख सकते हैं दूध में उबाल आने वाला है, लेकिन मैं कंटिन्यूसली चला रही हूँ सो that कि मेरी मलाई इस पर बिल्कुल भी ना आए। तो जस्ट हमें दूध को बॉईल करना है। तो देखिए अब मेरा दूध बॉयल हो गया है। जैसा मैंने कहा था इसे गाढ़ा नहीं करना है और आपको गैस बंद कर देनी है। और अब मैं इसे गैस से उतार रही हूँ। तो गैस को मैं गैस से मैंने दूध हटा लिया है। अभी इसको एकदम ही हमें नहीं फाड़ना है। अगर आप इसी टाइम पे सिरका और पानी वाला मिक्सचर डाल देंगे तो आपका छेना जो है वो हार्ड होगा। और दूसरी चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि हमें मलाई नहीं आने देना है। तो आप इसको दो मिनट तक आप टाइमर लगा सकते हैं। दो मिनट तक इसको ऐसे ही हिलाते हुए ठंडा कर लीजिए, फिर हम अपना दूध फाड़ेंगे। तो देखिए ऐसे करने से हमारी इसमें से हीट भी निकल रही है और दूध हमारा हल्का सा ठंडा हो जाएगा। तो अब हमारे दो मिनट हो गए हैं, दूध हमारा हल्का सा ठंडा हो गया, हीट निकल गई है। तो अब हमने जो अपना विनेगर और पानी का मिक्सचर बनाया है वो हम इसमें ऐड करेंगे। बट यहाँ पर भी एक टिप है कि हमें सारा एक बारी में ऐड नहीं करना है, हम एक एक स्पून डालेंगे और अपने दूध में इसको मिक्स करेंगे, ऐसे चलाएँगे और फिर हम धीरे धीरे करके इसमें विनेगर और वाटर वाला अपना जो सोल्यूशन है वो ऐड करेंगे। अब मैं इसमें एक और चम्मच ऐड कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं, आपको इसमें दिख रहा होगा कि मेरा दूध फटना शुरू हो गया है। अभी मेरा पूरा सोल्यूशन ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन अभी ये दूध पूरी तरह से फटा नहीं है। हमें तब तक सोल्यूशन ऐड करते रहना है जब तक कि ये पूरा ग्रीन वाटर ना इससे सेपरेट हो जाए। तो इसमें एक टिप और है, क्योंकि अलग अलग ब्रांड्स का दूध होता है और अलग अलग टाइप का दूध है, तो हो सकता है आपको सोल्यूशन इसमें कम या ज़्यादा लगे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है अगर आपको सोल्यूशन और एक्स्ट्रा ज़रूरत पड़ रही है तो आप उसको इमीडिएट करें, उसके लिए आलस नहीं करें, अदरवाइज़ आपका छेना सॉफ्ट नहीं होगा अगर आपने उसमें डिले किया। तो अब इसमें मैंने लास्ट चम्मच ऐड कर दिया है। तो अब आप देख सकते हैं ये छेना अलग हो गया है, पानी का कलर आप देख सकते हैं, ये येलोइश ग्रीनिश सा कलर आ गया है और आप ये छेना भी देख सकते हैं कि इकट्ठा हो गया है। तो अभी ये गर्म है एकदम, तो आप इसमें अभी फटाफट से एक ठंडा पानी का गिलास डाल दीजिए, इससे इसका प्रोसेस रुक जाएगा और आपका छेना हार्ड नहीं होगा। तो अब हमें पानी और छेना अलग करना है, तो मैंने एक पतीला ले लिया है, उस पर छलनी रखी है और उस पर आप कोई भी मलमल का कपड़ा अगर नहीं है तो आप वाइट एक हैंकी भी ले सकते हैं। इसको ऐसे इस पर रखिए।
वाटर निकला है फ्रेंड्स, आप इसको किसी ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं, आप इससे आटा गूंद सकते हैं और अगर आपको फिर से रसगुल्ले बनाने हैं तो दूध फाड़ने के लिए भी आप ये वाटर यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, तीन चार गिलास इसमें छेना में सिंपल वाटर से हमें इसे धोना है। हमें क्यों धोना है, क्योंकि हमने इसमें विनेगर या नींबू डाला है तो उसका खट्टापन हमारे छेना में नहीं रहे। धो लिया है तो आप देख सकते हैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी निकल रहा है। तो आप बिल्कुल हल्के हाथ से इसे निचोड़ लीजिए और फिर हम इसको गांठ लगाकर आधे घंटे के लिए किसी आप क्लिप पर या नल पर इसको टांग के रख देंगे। को रखे हमें आधा घंटा हो गया है। आप आधे घंटे से ज़्यादा इसे बिल्कुल नहीं रखेंगे। क्यों नहीं रखेंगे? अगर हम ज़्यादा रखेंगे तो इसका मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट छेना ही है, आपको पता है। और अगर छेना में पानी आपने बहुत ज़्यादा हाथ से निचोड़ दिया तो ये हार्ड बनेंगे, और अगर इसमें मॉइस्चर नहीं रहा ये तो भी हार्ड बनेंगे। तो आपको ये देखना है कि छेना में मॉइस्चर अगर बहुत ज़्यादा होगा तो ये चाशनी में जाते ही हमारे फट जाएंगे। और अब हमें इसे छेना को अच्छे से मसलना है, बट मसलने से पहले हम इतने अपनी चाशनी बननी रख देते हैं। तो चाशनी हम बनाने के लिए सबसे पहले इसमें शुगर ऐड कर देंगे और जितनी हमने शुगर ली है उसी उसी नाप से आपको छः कटोरी पानी लेना है। चाशनी हम पतली इसलिए बना रहे हैं, अगर चाशनी हमारी गाढ़ी हो जाएगी तो वो रसगुल्लों में अच्छे से जा नहीं पाएगी। तो अब मैं छः कप इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। तो आपको इसको बीच-बीच में चीनी को हिलाते रहना है चाशनी, सो that कि हमारी ये चीनी बिल्कुल नीचे बैठे नहीं और अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अभी आप देख सकते हैं कि छेना में कितने दाने हैं। तो अभी हमें इसको अच्छे से कम से कम चार से पाँच मिनट मलना है। आपको मलने की टेक्निक ये यूज़ करनी है कि आप ये हथेली अपनी यूज़ करेंगे इसको मलने के लिए, जिससे कि हमारा छेना एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो अभी मुझे इसे मसलते हुए दो मिनट हो गए हैं। तो हमें कम से कम दो मिनट और इसको मसल के एकदम चिकना करना है। आपको मैं दिखाऊंगी जब ये पूरा मसला जाएगा तो हमारे हाथों में थोड़ा सा ऑयल आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं अब छेना हमारा एकदम सॉफ्ट हो गया, इसमें कोई भी दाना नहीं रहा है। तो अब हमारी इसकी नेक्स्ट ट्रिक है कि हम इसमें एक छोटा चम्मच मैदा ऐड करेंगे। आप इसमें अरारोट पाउडर भी ऐड कर सकते हैं और कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। तो आपको सिर्फ एक छोटा चम्मच ही करना है, ऐसा नहीं कि भर के हमें यूज़ करना है। तो आप इसको ऐसे बैलेंस करें तो आपको एक ही चम्मच यूज़ करना है।
इसको यूज़ करने का रीज़न ये है कि हाँ, इससे आपकी रसगुल्लों में बाइंडिंग अच्छी आएगी और रसगुल्ले जब आपके चाशनी में जाएँगे तो वो फटेंगे नहीं। अब इसको अच्छे से हमें इस छेना में मिक्स करना है और हमें इसको दो मिनट तक मिक्स कर लेना है कि मैदा हमारा एक ही तरफ ना रहे। फिर से हमें उसे उसी तरीके से मिक्स करना है। तो चलिए अब हम इसके गोले बना लेते हैं। आप इससे दस गोले भी बना सकते हैं, आपको जितने बड़े चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप रसगुल्ले बनाइए और बहुत ज़्यादा बड़े मत बनाइएगा क्योंकि ये चाशनी में जाके हमारे फूलेंगे भी। तो अब हम इसको अलग-अलग पोर्शंस में डिवाइड कर लेते हैं। तो आप देखिए इसको अपने हाथों से आराम से गोल गोल बना लीजिए। तो मैंने ये थोड़ा सा बड़ा बनाया है तो मैंने इसके आठ पोर्शंस किए हैं। आप इसमें हल्का छोटा बना के इसके दस भी रसगुल्ले बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें आपको कोई भी एज सच क्रैक नहीं दिख रहा है।
तो हमने इसको बनाकर ऐसे बॉल्स बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब चाशनी देख लेते हैं अपनी।
तो आपको ये ध्यान रखना है, जब भी हम रसगुल्ला डालेंगे आपकी चाशनी में ऐसे बबल्स आने चाहिए, ये पूरी अच्छे से गर्म और पकनी चाहिए, तभी आपके जो ये रसगुल्ले हैं वो अच्छे से स्पॉन्जी बनेंगे। तो हमें धीरे-धीरे इसी पकती हुई चाशनी के बीच में ही रसगुल्ला डालना है। तो मैंने ये एक डाला है, तो जब आप दूसरा डालेंगे तब भी आपकी चाशनी ऐसे पकती होनी ही चाहिए। मैंने गैस की फ्लेम को फुल रखा हुआ है, मैंने सिम बिल्कुल नहीं किया है। तो अब ये फिर से चाशनी पक रही है, हम इसमें ऐसे करते करते अपने रसगुल्ले सारे ऐड करेंगे। इस टाइम पर आपको इस तरह से कोई भी स्पून यूज़ कर कर हिलाना नहीं है रसगुल्लों को, ये अपने आप पानी में फ्लोट करेंगे। तो जैसे जैसे आपकी चाशनी पक रही है, पकती हुई चाशनी में आप एक एक करके अपने रसगुल्ले ऐसे ऐड करते रहेंगे। ऐसे ही हमें चाशनी में इसको पहले चार मिनट तक पकाना है। इसमें यही Tips हैं कि आपको टाइमिंग्स का भी बिल्कुल ध्यान रखना है। तो अब आप देख सकते हैं रसगुल्ले का साइज़ बड़ा हो गया है जितना हमारा पहले था। तो अब मैं इसको हमें ढकना है, आपको टाइमिंग्स बहुत ध्यान रखनी है। अब हमें इसे पाँच मिनट तक ढककर पकाना है। हम इसलिए इसको ढककर पका रहे हैं, आप देख रहे थे इसमें झाग आ रहा है, सो that कि स्टीम रहेगी और ऊपर से भी रसगुल्ले हमारे पक जाएँगे। तो ढककर हमें इसे पाँच मिनट तक पकाना है। तो आप देख सकते हैं कैसे रसगुल्लों के ऊपर झाग आ रही है, इससे ये सिक जाएँगे। और आपको अगर दिख रहा हो तो ये देख सकते हैं आप कि कितने बड़े-बड़े रसगुल्ले हो गए हैं हमारे। रसगुल्लों को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं, तो अब हम इसे चेक कर लेंगे। मैं इसका ढक्कन हटा रही हूँ। आओ वाओ, आप देख सकते हैं कि ये रसगुल्ले कितने बड़े हो गए हैं। अब आप इनको हल्का हल्का सा अलट पलट कर दीजिए क्योंकि ये सारी तरफ से सिक जाएं। तो अब हम फिर से इसको ढककर पाँच मिनट पकाएंगे सो that कि हमारे रसगुल्ले बिल्कुल अच्छे से पक जाएं। तो टाइमिंग्स आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है। तो अब पाँच मिनट हो गए हैं, तो हम अपने रसगुल्ले चेक कर लेते हैं। गैस को मैंने हल्का सा स्लो कर दिया है।
तो आप देख सकते हैं कि हमारे रसगुल्ले कितने बड़े हो गए हैं और बिल्कुल स्पॉन्जी लग रहे हैं। तो इसको पहले हम चेक कर ले, चेक कर लेते हैं कि हमारे ये रसगुल्ले बिल्कुल पक गए हैं कि नहीं। तो आप एक रसगुल्ला निकालें और ऐसे एक बाउल लें जिसमें हम नॉर्मल वाटर लेंगे और इसमें देखेंगे अगर हमारा रसगुल्ला इसमें सिंक कर गया तो इसका मतलब है कि हमारा ये रसगुल्ला पक गया है। तो आप देख सकते हैं ये फ्लोट नहीं कर रहा है, सिंक कर गया है। अगर ये फ्लोट करेगा तो इसका मतलब है कि अभी आपको और पकाना पड़ेगा। तो अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी। हमने देखा है कि बहुत बार ऐसा होता है कि ये रसगुल्ले जब तक चाशनी में है तो फूले फूले रहते हैं और जैसे ही हम गैस बंद करते हैं और चाशनी हमारी ठंडी हो जाती है तो ये वापस से श्रिंक हो जाते हैं। तो ये अब हमारी अलग एक और टिप है जिससे कि आपके ये रसगुल्ले हमेशा फूले फूले रहेंगे। तो मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। ऐसे हम एक एक रसगुल्ला निकालेंगे और मैंने यहाँ पे एक बर्फ़ डाल के एक बाउल तैयार किया है। इसमें मैं एक गिलास चिल्ड वाटर डाल दूंगी और मैं अब इसमें अपने एक एक करके रसगुल्ले ऐड कर दूंगी। इसे हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो हमारा पूरा प्रोसेस है वो यहीं पे रुक जाएगा और हमारे जो रसगुल्ले हैं वो कभी भी श्रिंक नहीं होंगे और फूले फूले ही रहेंगे। तो अब हम इन रसगुल्लों को इस बाउल में चार मिनट तक रख लेंगे। तो अब हम इस रसगुल्लों को चार मिनट हो गए रखे हुए, तो आप ऐसे इसको हल्का सा निचोड़ लीजिए। आप वापस चाशनी में डालेंगे तो ये फिर से फूल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये कितने फूले हुए लग रहे हैं और अभी हम, हमने इसमें चाशनी नहीं डाली है। हम इसमें चाशनी डालेंगे तो ये वापस फिर से हमारे फूल जाएंगे और चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेंगे। इतनी देर में हमारी चाशनी भी थोड़ी ठंडी हो गई है। अब हम इसमें वापस अपनी सारी चाशनी डाल के रख देंगे तो वापस से हमारे ये रसगुल्ले इस चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारे एकदम स्पॉन्जी रसगुल्ले बनकर तैयार हैं।